हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि मार्केट में गिरावट के बाद यानी अच्छे खासे करेक्शन के बाद कैसे आप REVERSAL को अर्ली IDENTIFY कर सकते हैं, वही मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। और यहाँ पे आप चार्ट पे भी देख सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे मार्केट आपका अच्छा खासा करेक्शन दिखाया, यहाँ पे बिग करेक्शन हमें देखने को मिला है। और इसके बाद हम यहाँ पे अपसाइड की तरफ जो REVERSAL आता है उसको हम कैसे अर्ली IDENTIFY कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। और यहाँ पे जो REVERSAL आया है इसको IDENTIFY अगर आप सही टाइम पे कर लेंगे, सही जगह पे कर लेंगे तो यहाँ पे आपको मल्टीपल बेनिफिट मिलता हुआ दिखेगा। सबसे पहला बेनिफिट क्या होगा, यही वो रेंज रहता है, यही वो पीरियड रहता है जहाँ पे मोस्टली लोग क्या होते हैं, गलत डिसीजन लेते हैं, ट्रैप हो जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे कुछ आइडिया नहीं मिलता है कि यहाँ पे हमें जो सेल साइड की तरफ मोमेंटम कंटिन्यू है वहाँ पे सेल साइड की तरफ जाना है या फिर हमें बाई साइड की तरफ जाना है। और यही कंफ्यूजन में गलत डिसीजन लेके ट्रैप हो जाते हैं और अल्टीमेटली उनका लॉस होता है। तो सबसे पहले अगर आप यहाँ पे REVERSAL को अर्ली IDENTIFY कर लेंगे, यानी समय से पहले IDENTIFY कर लेंगे, तो आप जो ये ट्रैप में फंस सकते हैं और लॉस में फंस सकते हैं, इसको आप अवॉइड कर सकते हैं। सबसे पहला बेनिफिट ये होगा। दूसरा बेनिफिट ये होगा कि यहाँ पे आप सही जगह पे एंट्री ले सकते हैं और REVERSAL को प्ले करते हुए यहाँ पे आप प्रॉफिट बना सकते हैं। यानी जहाँ पे आपको नुकसान हो रहा था, जहाँ पे आप ट्रैप में फंस रहे थे, वहाँ पे आप क्या करेंगे, वहाँ पे आप प्रॉफिट में निकल जाएंगे। दूसरा बेनिफिट ये होगा। तीसरा बेनिफिट क्या होगा कि ओवरऑल आपका जो ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल है वो यहाँ पे आपको इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। कैसे इंक्रीज होगा, जैसे यहाँ पे आप नुकसान कर लेते हैं, यानी पहले जो आप दस ट्रेड लेते थे उनमें से पाँच में प्रॉफिट होता है, लेकिन ये जानने के बाद अगर इस तरह का सिचुएशन आएगा तो दस में से आप छः सात आठ ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। इस तरीके से आपका एक्यूरेसी लेवल भी इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। तो सिंगल चीज़ को हम IDENTIFY करके यहाँ पे मुझे तीन बेनिफिट मिलता हुआ दिखेगा। और यही चार्ट में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे अच्छे खासे गिरावट के बाद आप अपसाइड की तरफ जो REVERSAL आएगा उसको कैसे अर्ली IDENTIFY कर सकते हैं। और लास्ट वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था कि अच्छे खासे अपसाइड मूव के बाद जो हमें करेक्शन देखने को मिलता है, जो हमें REVERSAL देखने को मिलता है, उसको कैसे IDENTIFY करेंगे, इसके ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, नहीं तो आप आई बटन पे क्लिक करके भी देख सकते हैं। चलिए आज हम इस वीडियो में फाइंड करते हैं कि अच्छे खासे गिरावट के बाद हम कैसे REVERSAL को IDENTIFY कर सकते हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहले हम बैंक निफ्टी के फाइव मिनट के चार्ट पे आ गए। अब यहाँ पे मोस्टली लोगों का क्वेश्चन होता है टाइम फ्रेम को लेके। तो ये जो STRATEGY है इसको आप किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बेसिस पे आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं, बीटीएससी ट्रेडिंग कर सकते हैं, swing trading, positional trading, short term trading या फिर इन्वेस्टमेंट या फिर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए भी स्टॉक का सिलेक्शन कर सकते हैं। यानी एक मेथड के जरिए आप मल्टीपल तरीके से ट्रेडिंग या फिर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और यहाँ पे हम बैंक निफ्टी के फाइव मिनट वाला टाइम फ्रेम लिए हैं, क्योंकि मोस्टली लोग जो इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं वो बैंक निफ्टी के फाइव मिनट वाला ही टाइम फ्रेम देखते हैं। तो इसके बेसिस पे हम देख लेंगे कि इंट्राडे ट्रेडिंग का सेटअप जो है वो हम कैसे IDENTIFY कर सकते हैं। यानी इंट्राडे में जो बिग गिरावट देखने को मिलता है उसके बाद जो अपसाइड की तरफ REVERSAL आएगा उसको हम कैसे अर्ली IDENTIFY करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या फाइंड करना होता है चार्ट पे, यहाँ पे आपको दो तीन पॉइंट ध्यान रखना होता है और उसी के बेसिस पे यहाँ पे हम अर्ली REVERSAL को IDENTIFY कर सकते हैं, यानी अपसाइड की तरफ REVERSAL को IDENTIFY कर सकते हैं। सबसे पहले आपको एक रेसिस्टेंस जोन या फिर रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करना है। सबसे पहला पॉइंट हमारा यही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसके लिए हमने ऑलरेडी ड्राइंग कर रखा, वहाँ से आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हमने ड्राइंग कर रखा। अब यहाँ पे देखिए ये जो ग्रीन कैंडल है इसी लाइन को टच करके नीचे आ रहा है, ये भी ग्रीन कैंडल इसी लाइन को टच करके नीचे आ रहा है, ये रेड कैंडल इसी रेड लाइन को टच करके नीचे आ रहा है और ये भी रेड कैंडल इसी लाइन को टच करके नीचे आ रहा है। मतलब ये आपका अगर हम कैंडल बेसिस पे देखें तो ये आपका क्या बना रहा है, लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। तो इन सब को टॉप को ज्वाइन करते हुए यहाँ पे हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे इस तरह का, और ये लाइन हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा लाइन बन जाएगा रेसिस्टेंस लाइन। तो सबसे पहला पॉइंट हमें रेसिस्टेंस लाइन फाइंड करना है। उसके बाद रेसिस्टेंस लाइन फाइंड करने के बाद हमें क्या करना है, हमें देखना है कि यहाँ पे हमें गिरावट देखने को मिले और वो भी काफ़ी शार्प गिरावट देखने को मिले, जहाँ पे हम इस तरह का गिरावट देखें जहाँ पे हमें स्ट्रेट लाइन का फॉर्मेशन देखने को मिले, यानी 45 डिग्री के साथ यहाँ पे हमें गिरावट देखने को मिलेगा, वो हमें IDENTIFY करना है। और यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो यहाँ पे भी देख सकते हैं इस लेवल को भी टच करके वापस से नीचे आया, तो रेजिस्टेंस लेवल हमने ऑलरेडी फाइंड कर लिया। उसके बाद दूसरा पॉइंट जो फाइंड करना कि हमें ज़बरदस्त गिरावट फाइंड करना, इस तरीके का जो गिरावट मैंने बताया इस तरीके की गिरावट आपको फाइंड करना। तो दूसरा पॉइंट आपको शार्प डाउनफॉल, ठीक है, सिर्फ डाउनफॉल नहीं होना चाहिए, शार्प डाउनफॉल होना चाहिए, वो हमें IDENTIFY करना है। बस दो ही चीज़ हमें IDENTIFY करना। इसके बाद हम क्या करेंगे, हम अपना एंट्री पॉइंट, एसएल, टारगेट सब कुछ फाइंड करने की कोशिश करेंगे।
उसके बाद तीसरा क्या है, जैसे ही इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर क्लोजिंग देगा, उसके बाद जैसे अगला कैंडल ओपन होगा यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। अब देखिए रेड कैंडल स्लाइटली लाइन को क्रॉस करके इसके ऊपर क्लोजिंग दिया, यानी जैसे क्लोजिंग दिया उसके बाद अगला कैंडल जैसे ही ओपन हुआ, यहीं पे ओपन हुआ, तो ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट, यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई करेंगे। तो एंट्री पॉइंट यहाँ पे हमें क्लियर कट मिल गया। दूसरा जो भी लोएस्ट पॉइंट रहता है इस पर्टिकुलर रेंज का, इस पर्टिकुलर एरिया का, यानी ये लोएस्ट पॉइंट हुआ, ये हमारा एसएल बन गया। इसके बाद ये जहाँ पे ओपन हुआ है ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट और यहाँ पे हम बाई करेंगे। तो बाई कहाँ पे करेंगे, एसएल कहाँ पे होगा और टारगेट प्राइस, टारगेट प्राइस के लिए हमने ये जो रेजिस्टेंस लाइन लिया है ये हमारा टारगेट प्राइस के रूप में काम करे। यानी कोई भी चीज़ जो यहाँ पे हमने ड्रॉ किया है वो बेमतलब का नहीं है, सबका अपना मतलब है। ये हमें एंट्री पॉइंट देता है जो इस पर्टिकुलर रेंज का लोएस्ट पॉइंट होता है, एसएल देता है, और ये जो ऊपर का रेंज है ये हमें क्या देता है, ये हमें टारगेट प्राइस देता है। उसके बाद देखिए यहाँ से ये अपसाइड की तरफ गया और इस लाइन को टच किया, जैसे इस लाइन को टच करेगा यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रॉफिट बुक करके यहाँ से निकल जाएंगे। फिर उसके बाद क्या मूव दिखाता है हमें उससे कोई मतलब नहीं है। और ये सारा काम देख सकते हैं इंट्राडे लेवल के बेसिस पे ही हुआ है। ये आपका एक दिन पहले का मोमेंटम है और जून फर्स्ट को यहाँ पे ये इस तरह का ब्रेकआउट दिया है, और जिस दिन ब्रेकआउट दिया है या जिस दिन REVERSAL का हिंट दिया है उस सेम डे आप देख सकते हैं लगभग एक दो घंटे में ही ये आपका टारगेट प्राइस को हिट कर दिया। और अगर हम यहाँ पे बात करें तो लगभग हमें जो एंट्री मिला वो 35,400 करीब एंट्री मिला और टारगेट प्राइस जो था वो था आपका 35,700, यानी कुछ घंटों में यहाँ पे हमें 300 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा, जो कि छोटा मोटा प्रॉफिट नहीं माना जाता बैंक निफ्टी में। तो इस तरीके से आप आसानी से क्या कर सकते हैं, बड़े शार्प डाउनफॉल मूव के बाद आप REVERSAL को अर्ली IDENTIFY कर सकते हैं और यहाँ पे आप ट्रैप से बच सकते हैं, लॉस को अवॉइड कर सकते हैं और जहाँ पे लॉस होगा उसको आप प्रॉफिट में कन्वर्ट करके अपने ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल इंक्रीज कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम मल्टीपल एग्जांपल देखते हैं, निफ्टी के फाइव मिनट के चार्ट पे आना चाहेंगे। अब यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट क्या है कि हमें यहाँ पे रेसिस्टेंस लेवल या फिर रेसिस्टेंस जोन जो है वो फाइंड करना है। अब यहाँ पे भी देखिए ये आपका हाई बना, इससे नीचे ये हाई बना, यानी आपका लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। यानी इन सबको ज्वाइन करते हुए हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे इस तरीके से। उसके बाद दूसरा पॉइंट क्या था, दूसरा पॉइंट ये था कि हम देखेंगे कि रेजिस्टेंस लेवल के पास से हमें शार्प डाउनफॉल मूव दिखना चाहिए विथ 45 डिग्री एंगल के साथ। तो यहाँ पे छोटा सा दिखा, यानी एटलीस्ट जो शार्प डाउनफॉल मूव हो उसमें एटलीस्ट आपका 10 कैंडल हो, ये एक क्राइटेरिया भी यहाँ पे आप डाल सकते हैं, सारा कुछ वहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं है। एक जो अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिले, यानी बिग डाउनफॉल मूव या फिर बिग करेक्शन आप बोल सकते हैं, वो हमें देखने को मिले, जो कि यहाँ पे हमें देखने को मिला। और यहाँ भी देख सकते हैं शार्प डाउनफॉल मूव देखने को मिला, यानी दूसरा पॉइंट भी जो है वो मेरा कंप्लीटली सेटिस्फाई हो गया। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, entry point, SL, target price find करना। लेकिन इन सब के साथ एक और चीज़ आपको देखना है जो कि मैं आपको हमेशा से बताते रहता हूँ कि मैं बताऊँ या ना बताऊँ, आपको हमेशा से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो वो कैलकुलेट करना। अगर ये आपके फेवर में आता है तभी आप ट्रेड लीजिए, अगर नहीं आता है तो फिर आप ट्रेड को छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमें क्या चाहिए था, क्लोजिंग इस लाइन के ऊपर चाहिए था, यहाँ पे क्लोजिंग हमें इस लाइन के ऊपर मिला। उसके बाद जैसे ही अगला कैंडल ओपन होगा, यानी ये हमारा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट। ये जो पार्टिकुलर रेंज है ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाई करेंगे एसएल। ये जो लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा और टारगेट प्राइस मैंने बता ही दिया, ये जो लाइन है ये हमारा टारगेट के रूप में काम करेगा। और उसके बाद देखिए ये ऐसा कहाँ पे हुआ, यानी ये जो मेरा एंट्री बनेगा वो लगभग बनेगा 16,540 के आसपास, यानी ये हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। उसके बाद ये ऑल द वे आपका अपसाइड की तरफ गया है और कहाँ तक ये ऊपर गया वो यहाँ पे हम देख लेते हैं। देखिए ये ऑल द वे ऊपर गया है 16,600 करीब, यानी इस पार्टिकुलर रेंज से ये लगभग आपका 60 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखाया है। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी हेल्प रेगुलर बेसिस पे लेते रहेंगे। और जैसे ही मैं आपको इंट्राडे वाले वीडियो में बताते रहता हूँ कि मार्केट अगर आपके फेवर में 50 पॉइंट या उससे ज़्यादा गया है तो आपको नुकसान नहीं होना चाहिए। अगर नुकसान हो रहा है तो आपको अपने TRADING STRATEGY पे बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। और मार्केट जैसे ही मेरे फेवर में 50 पॉइंट गया है तो क्या करेंगे, हम अपना trailing stop loss buying price से एटलीस्ट 20 पॉइंट ऊपर रखाएंगे। यानी अगर मार्केट नीचे आता है तो एनी हाउ मुझे 20 पॉइंट का प्रॉफिट दे। और अगर 60 पॉइंट गया है तो हर एक 10 पॉइंट के मूव के बाद यहाँ पे हम अपना जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है वो 10 पॉइंट इंक्रीज करेंगे। यानी इस पर्टिकुलर मूव के बाद अगर मार्केट नीचे भी आता है मुझे एनी हाउ यहाँ पे 30 पॉइंट का प्रॉफिट मिलेगा, क्योंकि ये जो पोजीशंस है वो हम इंट्राडे में ही एग्जिट करेंगे। और देखिए इंट्राडे में ये आपको एटलीस्ट 30 पॉइंट से छोड़िए 40 पॉइंट का भी प्रॉफिट देता हुआ दिख रहा है। यानी सेम डे यहाँ पे हमने सारा कुछ फाइंड किया और सेम डे यहाँ पे हमें क्लोजिंग से पहले प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा, हम अपने हिसाब से यहाँ पे एग्जिट कर लेंगे। तो इस तरीके से आप अलग-अलग स्ट्रेटजी फाइंड कर सकते हैं। बस आपको दो चीज़ फाइंड करना है, रेजिस्टेंस लेवल, उसके बाद शार्प डाउनफॉल मूव होना चाहिए। तो यहाँ पे अब हम स्टॉक्स के एग्जांपल पे आते हैं। मैंने निफ्टी और बैंक निफ्टी का एग्जांपल आपको ऑलरेडी बता दिया 5 मिनट के टाइम फ्रेम में। यहाँ पे अब हम आते हैं टीसीएस के 30 मिनट वाले टाइम फ्रेम में। देख सकते हैं यहाँ पे हम अलग-अलग टाइम फ्रेम का एग्जांपल ले रहे हैं ताकि आपको ये जो कॉन्सेप्ट है आसानी से समझ में आ जाए। कॉन्सेप्ट ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट नहीं है, एकदम आसान सा चीज़ है, बस दो चीज़ फाइंड करना। क्या है फिर से बताता हूँ।
सबसे पहले आपको एक रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करना। रेजिस्टेंस लेवल चाहे ये हायर लो पैटर्न के बेसिस पे बने या फिर फ्लैट लाइन के बेसिस पे बने या फिर आपका लोअर हाई पैटर्न के बेसिस बने, कैसे भी एक पार्टिकुलर रेजिस्टेंस लेवल बनना चाहिए जहां से हम एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ भी देखिए ये आपका हाई है, फिर उसके नीचे हाई बना, मतलब ये आपका लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। तो इन सबको ज्वाइन करते हुए इस पॉइंट और इस पॉइंट को एक स्ट्रेट लाइन यहाँ पे हम ड्रॉ कर देते हैं। क्लियर। अब इसके बाद यहाँ पे क्या कुछ हो रहा, पहला पॉइंट सेटिस्फाई हो गया, यानी यहाँ पे हमने रेसिस्टेंस लेवल जो है वो फाइंड कर लिया। दूसरा पॉइंट क्या है, दूसरा पॉइंट ये है कि यहाँ पे हमें शार्प डाउनफॉल मूव वो IDENTIFY करना है। अब यहाँ पे देखिए इस रेजिस्टेंस लेवल के पास से शार्प डाउनफॉल मूव देखने को मिला है, जहाँ पे लगभग ये आपका 45 डिग्री के करीब एंगल बनाता हुआ दिख रहा है, यानी शार्प डाउनफॉल मूव दूसरा पॉइंट भी सेटिस्फाई हो गया। उसके बाद अब हमें क्या फाइंड करना, एंट्री पॉइंट फाइंड करना। और देखिए जैसे REVERSAL दिखा है, क्लोजिंग आपका इसके आसपास दिया, अगला कैंडल ओपन होते ही यानी ये मेरा क्या बन जाएगा एंट्री पॉइंट, यानी यहाँ पे हम बाय पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। लोएस्ट पॉइंट ये है, ये हमारा एसएल हो जाएगा, टारगेट प्राइस ये है। तो देख सकते हैं ये सारा काम आपका लगभग इंट्राडे लेवल के बेसिस पे ही हुआ है, यानी ये आपका 6 जून को ही हुआ है ये सारा काम। और देख सकते हैं इंट्राडे लेवल के बेसिस पे फॉर्मेशन बना है और यहाँ पे हमें प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है। यानी यहाँ पे जो हम एंट्री ले रहे हैं वो लगभग आपका 3390 के लेवल पे हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री ले रहे हैं और हमने जो टारगेट हिट किया वो लगभग आपका 3450 का टारगेट हिट किया, यानी यहाँ से लगभग मुझे 60 पॉइंट का प्रॉफिट टीसीएस में सिंगल डे इंट्राडे लेवल के बेसिस पे मिलता हुआ दिखा। और इसके बेसिस पे चाहो तो आप ऑप्शंस में भी आसानी से ट्रेड कर सकते हो। ऑप्शंस में कौन सा ट्रेड लेना, जहाँ पे हम एंट्री ले रहे हैं, हम यहाँ पे 3390 पे एंट्री ले रहे हैं, तो यहाँ पे आप thirty four thousand, thirty four hundred के कॉल ऑप्शंस को आप यहाँ पे बाई कर सकते हो। सिमिलरली जिस भी लेवल पे आप एंट्री ले रहे हो, निफ्टी हो या बैंक निफ्टी, उसके नियरेस्ट जो भी आपका स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शंस आप बाई कर सकते हो। इस तरीके से आप ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हो, या नहीं तो चाहो तो आप in the money call options को भी बाई कर सकते हो। और अगर आपका 50 पॉइंट या 100 पॉइंट का मूव भी दिखाया है तो in the money call options भी आपको अच्छा खासा प्रॉफिट दे देगा। तो यहाँ पे हम दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं, ये आपका रिलायंस का डेली चार्ट। अब यहाँ पे हम अलग अलग टाइम फ्रेम लिया। सबसे पहले हमने 5 मिनट लिया, फिर हमने 30 मिनट लिया, अब हम यहाँ पे वन डे वाला टाइम फ्रेम ले रहे हैं। अब वन डे में तो आप इंट्राडे ट्रेडिंग कर नहीं सकते हो, यहाँ पे आप स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हो, या नहीं तो डिलीवरी बाइंग कर सकते हो, या नहीं तो ऑप्शंस या फिर फ्यूचर्स में ट्रेडिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें दो पॉइंट फाइंड करना, हमें क्या फाइंड करना, रेजिस्टेंस लेवल, जहाँ पे डेली चार्ट में दो या दो से ज़्यादा कैंडल रेजिस्टेंस लेवल फॉर्म करे। यहाँ पे दो कैंडल देख सकते हैं सेम लेवल पे है, यानी ये रेजिस्टेंस लेवल बन गया। यहाँ पे हमने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दिया। दूसरा शार्प हमें यहाँ पे डाउनफॉल मूव चाहिए, शार्प डाउनफॉल मूव हमें यहाँ पे देखने को मिला। अब यहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट होगा, एंट्री पॉइंट क्या होगा, जो भी कैंडल इसके ऊपर क्लोजिंग दिया, यानी ये जबरदस्त ग्रीन कैंडल इसके ऊपर क्लोजिंग दिया, अगला कैंडल ओपन होते ही हम बाई करेंगे, यानी यहाँ पे हमारा क्या बन जाएगा, एंट्री पॉइंट बन जाएगा। और एंट्री पॉइंट का अगर हम परफेक्ट लेवल लें तो ये आपका 2530 के करीब यहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट बनेगा, ठीक है। उसके बाद टारगेट प्राइस हमारा ये लाइन रहेगा, लेकिन टारगेट प्राइस को हिट नहीं किया। यहाँ से ऑल द वे प्राइस आपका 2800 के लेवल को टच किया, यानी यहाँ से लगभग आप बोल सकते हैं कि 270 पॉइंट का ज़बरदस्त अपसाइड मूव दिखाया है, यानी लगभग यहाँ से आप बोल सकते हैं कि 10% का अपसाइड मूव दिखाया है। और 10% का अपसाइड मूव अगर आपको शॉर्ट टर्म में मिल रहा है तो वही आपका टारगेट प्राइस होना चाहिए। तो यहाँ पे आप आसानी से प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, यानी जैसे मार्केट नीचे आना स्टार्ट हुआ तो यहाँ पे भी आप एग्जिट कर सकते हैं। तो एनी how यहाँ पे आप 7 से 8% का प्रॉफिट स्विंग ट्रेडिंग या फिर ऑप्शंस या फिर फ्यूचर्स ट्रेडिंग से निकाल सकते हैं। ज़्यादा कुछ नहीं है, हमें बस दो पॉइंट IDENTIFY करना, रेजिस्टेंस लेवल IDENTIFY करना, फिर शार्प करेक्शन दिखना चाहिए, बस यही दो क्राइटेरिया। उसके बाद यहाँ पे हम entry point SL target price find करेंगे, जो कि ऑटोमेटिकली वेल डिफाइन होता है। लोएस्ट पॉइंट जो हमारा एसएल के रूप में काम करेगा, बाकी सारा टारगेट प्राइस काम करेगा। इसके अलावा बस एक ही चीज़ देखना है, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो, अगर वो हमारे फेवर में है तो यहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट कर लेंगे। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। और ये जो कॉन्सेप्ट है ये आपको यूट्यूब पे बहुत कम जगह मिलेगा। जनरली लोग इस तरह का कॉन्सेप्ट बताते नहीं है जो कि आपका काम का होता है। इस तरह का कॉन्सेप्ट वो अपने पेड कोर्स में आपको बताते हैं, तो इसलिए हम ये सब कुछ आपके लिए फ्री में लाएं। बस एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, ताकि इस तरह के और भी कंटेंट हम आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।